Welcome friends to Infinite Green M T YouTube channel. Please like, share and subscribe our channel. तो फ्रेंड्स, आज हम जिस प्लांट के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं वो है Christmas tree. देखिए फ्रेंड्स, अगर आप क्रिश्चियंस होंगे तो, तो आपको इसके बारे में हंड्रेड परसेंट पता ही होगा, लेकिन आप बाकी भी किसी रिलीजन में होंगे तो आपको फिर भी इसके बारे में ऑलमोस्ट पता ही होगा। देखिए, ये है क्रिसमस ट्री। ये देसी क्रिसमस ट्री है। जो हम टीवी में देखते हैं वो इंग्लिश होता है, ये देसी है। इसकी जो जो इंग्लिश क्रिसमस ट्री होता है उसकी एक तो शॉर्ट लाइफ होती है और उसकी धीरे ग्रोथ होती है, लेकिन ये देसी की उसके कंपैरेटिवली थोड़ी तेज़ है ग्रोथ और ये ज़्यादा टाइम चलता है। ये देखिए, ये है मेरा देसी क्रिसमस ट्री। तो फ्रेंड्स, ये जो है क्रिसमस ट्री, इसको भी आप एक तो लाइव क्रिसमस ट्री है तो आप इसको क्रिसमस पे डेकोरेट कीजिए और आपको नेक्स्ट ईयर और बड़ा क्रिसमस ट्री मिलेगा, वो भी एक बार पेंट करने में। आप एक बार ये प्लांट लीजिए, आपको हर साल क्रिसमस पे लास्ट टाइम से बड़ा क्रिसमस ट्री मिलेगा, वो भी फ्री में। देखिए, हम भी इसको ऐसी क्रिसमस पे डेकोरेट करते हैं। तो इसके बेनिफिट्स के बारे में बात की जाए तो ये जो है ये गुड सोर्स ऑफ विटामिन है और ये स्ट्रेस रिड्यूस करता है, एंजाइटी है, ये टेंशन और डिप्रेशन को कम करता है और ये रेस्पिरेटरी कंडीशंस में भी हील करता है, जैसे अस्थमा, कफ या ब्रोंकाइटिस। और ये कोल्ड, फ्लू, सोर थ्रोट और फीवर में भी काम आता है। और ये जो प्लांट है इसको कैसे वाटर करना है उस पर एक कंप्लीट वीडियो हमारे चैनल पे अपलोडेड है। आपके राइट साइड पे आई बटन शो हो रहा होगा, वहाँ पर आप जाके उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। और ये प्लांट को फुल सनलाइट में रखना है। जैसे जहाँ मैंने इसको रखा है यहाँ इसको डेली नाइन से नाइन टू इलेवन आवर्स की सनलाइट मिलती है। और ये जो प्लांट है ये थोड़ा स्लो ग्रोथर है बाकियों के कंपैरेटिवली। जैसे आपको मैं शो दिखाऊं तो देखिए, जो ऊपर ये जो चार डंडियाँ आ रही हैं और इसके जो नीचे हैं जो डंडियाँ, वो पूरे डेढ़ साल बाद ऐसे ग्रोथ होनी शुरू हुई थी। ना इससे नीचे जो ये डंडियाँ ये वन एंड हाफ ईयर बाद उगनी शुरू हुई थी जब मैंने इसको परचेज़ किया था। उसके बाद से देखिए मेरे को दो से तीन साल हो गए हैं शायद ये परचेज़ किए हुए, और देखिए उसके बाद से एक ये आई हैं और अब ऊपर सेकंड आनी शुरू हुई हैं। और ये देसी वैरायटी है, लेकिन जो इंग्लिश वैरायटी है वो तो बहुत ज़्यादा ही स्लो होती है।
अब इसमें कॉमन पेस्ट कौन से हैं, तो इसके कॉमन पेस्ट हैं एफिड्स और स्पाइडर माइट्स। और एफिड्स और स्पाइडर माइट्स को कैसे कंट्रोल करना है इस पर भी हमारे चैनल पे कल परसों में वीडियो आने वाली है। और बात की जाए इसको लेना कैसे है, तो आप नर्सरी में वही वाला प्लांट चूज़ करिएगा जो आपको हेल्दी दिख रहा हो और जिसमें ब्राउन कलर की लीव्स हों। जैसे आपको मैं स्टार्टिंग में दिखाया था कि इसमें दो कलर कैसे होते हैं, जैसे लाइट ग्रीन मतलब जो थोड़े डार्क कलर की लीफ हो, मतलब क्योंकि वो ओल्ड लीफ होती हैं। देखिए ऐसी सी, क्योंकि देखिए जो ओल्ड लीफ वाला प्लांट होगा वो जल्दी ग्रो करेगा आपके लिए। और आप एक तो वो लीजिए, और ऊपर और आप जो लें आप एक चीज़ चेक करें कि उसके ऊपर फाइव डंडियों हो, मतलब पांच, उसके ऊपर पांच डंडियाँ हों, तो वो सबसे अच्छा चलेगा आपका क्रिसमस ट्री। जैसे मैं आप मैं, मैंने जो लिया था इसके ऊपर भी पांच ही मुँह थे, तो आप वो वाला लेंगे तो आपका वो ज़्यादा अच्छी ग्रोथ लेगा। और ये पांच पत्ते तो हो गए होने चाहिए आपको। मैं आपको फिर से पॉइंट्स याद कराता हूँ। तो एक उसमें अच्छी ब्राउन कलर की पत्तियाँ होनी चाहिए, नई नई हरी हरी नहीं होनी चाहिए, और उसके ऊपर पांच मुँह होने चाहिए। और आप कोशिश कोशिश करिएगा कि आप थोड़ी लंबी हाइट वाला लें, क्योंकि देखिए जो छोटी हाइट वाला है वो वो बहुत ज़्यादा टाइम लेगा ग्रोथ में। और इस प्लांट के बारे में और बात की जाए तो इसको ज़्यादा बड़ा कंटेनर भी नहीं चाहिए, क्योंकि देखिए मैंने जो ये लगाया है इसको मैंने सिक्स इंच के प्लास्टिक पॉट में लगाया है। और देखिए इसकी ऐसे लंबी सी डंडी है और ऊपर जाके ग्रोथ हुई है। देखिए ज़रूरी नहीं है कि आपके में भी ऐसा ही हो, लेकिन अगर वैसे मेरा है तो इसमें भी ऐसे ही होगा। बहुत टाइम तक इसमें ऐसे लंबी लंबी डंडी डंडी बढ़ती रहेगी और नीचे के पत्ते जाते रहेंगे, और जब ये अच्छी हाइट पे पहुंच जाएगा तब ये पूरा प्लांट पत्तों से भरेगा। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप भी जो प्लांट लें वो भी ऐसा ही हो, हो सकता है उसमें भी नीचे पत्ते पत्ते आ जाएं। देखिए इस प्लांट में कोई फ्लावरिंग फ्रूटिंग तो चलो होती ही नहीं, लेकिन आप इस प्लांट को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने गार्डन में, क्योंकि ये जो प्लांट है ये एक तो अच्छी, एक तो जैसे एक तो इतनी जल्दी ग्रोथ नहीं लेता कि आपको बार बार रिपॉट करना पड़े, और आप कह सकते हैं कि सॉर्ट ऑफ ये भी एक लो मेंटेनेंस प्लांट ही है, इसको भी ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए होता। फर्टिलाइज़र की बात की जाए तो इसके लिए सबसे अच्छा काउ डंग कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट होता है। बाकी इसको खाद कितने टाइम में देनी है तो इसको दो दो चार चार महीने भी एक बिना खाद दिए भी आराम से एक अच्छी ग्रोथ लेगा। एक बाकी इसको थोड़ा पानी कोशिश करिए कि नॉर्मली भी हल्का कम ही दीजिए, वरना इसमें ऊपर एल्गा लग जाता है। और तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। और अगर ऐसा कोई भी पॉइंट हो जो हमसे इस प्लांट से रिलेटेड रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और आपको वीडियो कैसी लगी ये भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
और फ्रेंड्स, अगर आपको गार्डनिंग से रिलेटेड कुछ भी चाहिए हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स आपको वीडियो के एंड में मिल जाएंगी। Thank you friends, happy gardening.